दोस्तों स्वागत है आप सभी का चैनल पर और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले इस Amcad wireless mouse के बारे में और इस पे हम एक full detailed review भी करने वाले और साथ में हम इस पे एक gaming test भी करने वाले तो अगर आप सोचो के आप इसको gaming के लिए use कर सकते हो या नहीं कर सकते है तो उस gaming में कैसे काम करता है तो अगर आपको जाना है तो इस वीडियो को पूरा end तक जरूर देखना तो चले शुरू करते हैं आज कि वीडियो को तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते इसके unboxing के बारे में क्या box contents मिलते फिर मैं आपको इसका review यहां पर बताता हो तो दोस्तों है और 1600 DPI तो आप इस पर switch भी कर सकते हो इन जो तीन DPI लेवल से तो उस पर जो माउस सेंसिटिविटी है उसका यहां पर इफेक्ट यहां पर चेंज हो जाएगा बाकी 2.4 GHz wireless है बाकी इसके जो box contents है वह मैं आपको यहां पर बता जाता हूं तो दोस्तों box में सामनी की देखने को मिल जाते हैं जो भी instructions है जो भी guidelines है यहां पर लिखी गई है और इसमें आपको free में एक battery भी देखने को मिल जाती है तो आपको बाहर मार्केट से एक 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 एक्ट्रा बैट्री पर्चेस नहीं करनी पड़ेगी तो आपको इंक्लूडइड इसी box के अंदर आपक यहां पर USB Receiver मिल जाता है जो आपको PC या Laptop में लगाना है तो जो भी माउस आप चलाओगे वो डेटा वो जो रिसीवर है वो रिसीव करके जो डेक्स्टॉप पर आपको जो माउस है वो वरकिंग यहां पर देखेगा बिना USB का जो रिसीवर है अगर आप वो नहीं लगाते उसमें आपको जो cell है वो इतने इंक्रूड़िट देखने को नहीं मिलते और बाकी HP लेनवो और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ बताने वाला हो कि यह जो यूनिट है यह सेकेंड यूनिट है यानि रिप्लेस्मेंट यूनिट है जो इसका फिर्स्ट यूनिट थ सबसे पहले चीज जो कलर था बॉड़ी जो फिजिकल अप्यारेंस था जो यह फुल ब्लैक होना चाहिए लिकिन उसकी जो हाफ बॉड़ी है वह यहां पर कलर उसके वाश्डाउट थे तो वह तो चलो एक ऐसा प्रॉब्लम हो गया कि आपको दिख जाएगा लिकिन जो इसके ह ALQU Pick में जो प्रॉबलम था वो यह था कि जो फर्स यूनिट है उसमें हाड़ क्लिक तो 2.2 कि और महीं हाँ मैं लिकिन इसका नहीं था हो का जो माउस है उसमें हाड क्लिक्स है या जो स्क्रोल वील है वह ज्यादा कट-कट-कट आवाज करता है तो आप रिप्लेस्मेंट करवाद हो क्योंकि वह यूनिट डिफेक्टिव रहेगा तो दोस्तों यह रहा आपकेट का वार्लेस हश प्रो नेक्सस माऊस और इसकी बात करें तो बॉडी की बात करें तो तो इसमें आपको ग्रिप देखने को मिल जाती हो यहां पर ग्रिप अच्छी पराने वाले नॉर्मल माउस के नॉट गेमिंग माउस है उसमें थोड़ा स्वेट आता था लेकिन थोड़ा कम आता है दोनों से ही तो यह काफी चीज़ लगी के हाँ स्वेट रेजिस्टेंट काम कर रहा है और काफी रबराइज टेक्स्चर थोड़ा इसका अच्छा है और एमेजन पर रिव्यूज है वह भी यहां पर काफी इसकी तारीफ तो करी रहे बाकी गेमिन कैसा करता है और यूसेज कैसा है वह भी मैं आपको बताऊंगा बाकी क्लिक्स की इसकी बात करें तो जो दोनों ही क्लिक्स है वह इस वाले यूनिट में सॉफ्ट है यानि यह सही है इसके क्लिक सॉफ्ट है मतलब भी स्फ़श उनिट था ङागर आपको एंवी उनिट्स मिलता ह्भी अवाज कर रहा था तो इसमें ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बाकी एक बीच में DPI स्विच देखने को मिल जाता है, तो आप इससे DPI को चेंज भी कर सकते हो, बैक में आपको सेंसर और जो बैटरी स्लोट और USB रिसीवर भी इसके अंदर मिलेगा, तो वो आप इसको निकालके अपने करते हो, वीडियो एटिंग हो गए है, या कुछ भी वो नॉर्मल यूसेज के अंदर आता है, तो नॉर्मल यूसेज में अगर आप इस माउस को यूस करना चाहते हो, तो डेफिनेटली माउस अच्छा है, नॉर्मल यूसेज के लिए कोई इस नहीं आए मुझे, कोई connectivity इस इस नहीं थे इस माउस में, और यूसबी रिसीवर भी काफी अच्छे से काम कर रहा था, डिटेक्ट हो जा रहा था, और बाकि जब शटडाउन करो तो माउस भी काम करना बंद कर देता है, मतलब ऐसा नहीं के बैटरी डली है, तो बैटरी कंजम्शन होता रहेगा, ऐसा न नहीं करोगे, यानि ऐसे यूज करोगे नहीं, इन एक्टिव स्टेट में रखोगे माउस को, तो इस लीप मोड में चले जाता है, तो आप ऐसे-से माउस को हिलाओगे, तो करसर नहीं हिलने वाला, आपको एक कोई भी बटन यहां पर प्रेस करना होगा, तब ही माउस स्ली बात करने करें, क्यूंकी इसमें DPI levels है, तो कोई सोच रहा है कि सॉफ्ट्वेर से भी चेंज कर सकते होंगे, तो नहीं है, नहीं स्फॉट्वेर से चेंज नहीं कर सकते, एक बंटन है, इसका कोई सॉफ्ट्वेर स्पोर्ट नहीं है और काफी हैंडी है, साइज में लोग आप वायरलेस से काम भी अच्छा कर रहा है किनेक्टिविटी इशूस भी इसमें फिलाल तो कुछ आ नहीं रहे और गेमिंग रिव्यू की बात करें जो की सबको इंतजार रहता है कि इस वायरलेस माउस पे वो भी सिफ 450 वाले गेमिंग वायरलेस माउस में अगर आप यहां पर कैसा यह परफॉर्मेंस देता है तो गेमिंग की बात करें तो मैंने इस माउस पर खेला था और काफी अच्छा चला है लेकिन जो फ्लिक्स वाले जो मोवेंट्स होते हैं वह आप डेफिनेटली इस माउस पर हमेशा मिस कर ही दोगे फ्लिक्स काम कर भी सकते लिकर लेकिन जैसे क्योंकि यह नॉर्मल माउस है उपर से वायरलेस है तो आप जैसे हिलाओगे तो जो कैमरा है जो कर्सर है वह उपर नीचे हो जाता है एक्दम फ्लिक्स वाले स्टेज पे जब आप जोर से माउस पैट पे इसको ऐसे फ्लिक करोगे आपिंग में या कुछ भी ह लेकिन एकदम इंटेंस एक्शन अगर सीन्स आगए कैश्वल मैच में या फ्लिक देना है आपको तो इसमें यह मिस हो सकता है लेकिन अगर हम बात करें गेम्स लाइक जीटीए फाइव और और बी रेडेट डेम्शन टू जो स्टोरी बेस्ट केम्स है उसमें आपको इसमे यह वार्लेस माउस ऐसे गेम्स के लिए काफी परफेक्ट है जैसकि जैसे Smash gta 5 यह gta series हो गई तो championship Carney बेस्ट गेम्स गेम्स हो गयुआ करता हो बटन को वैसे action हो जाता है आज तक अभी तक के यूसर में मुझे एक दो सेकंड का भी डीले नहीं लगा तो मतलब काफी अन्नोटिसेबल है और रहेगा भी थो भी बहुत ही अन्नोटिसेबल है मतलब आपको दिखेगा ही नहीं कि कोई डीले है भी या नहीं है तो यहां पर एफेक्ट पर सकता है लेकिन वैसे तो यहां पर कोई अगर पीसी आपका नया है या डेक्शॉप कंडिशन के यूसबी पोर्ट की कंडिशन अच्छी है तो कोई शूस नहीं आने वाले लिकिन अगर खराब है तो आपके माउस के वरकिंग में प्रॉब्लम आ सकत करते हैं तो आप इस माउस को इंगनॉर करें सभी माउस को बजट सेग्मेंट और जो वाइड गेमिंग के लिए गेंच लाइक सीर्ग में माउस ही आप प्रेफर करो क्योंकि वह घ्यादा अच्छे रहते हैं गेमिंग के लिए छिस के सूपर साइलेंट है और इसका जो लि के लिए ओफिस वर्क के लिए बिजनस वर्क के लिए कंसीडर कर सकते हो और और अगर आपको इसमें गेमिंग भी करनी है जैसे जीटे फाइफ खेलना या जीटे फाइफ जैसे गेम सोगा स्टोरी मोड गेम जिसमें माउस फ्लिक्स मैटर नहीं करते तो भी आप उन गेमों के लें भी स्म्सकों यूश्प कर सकते हो तो बस बसके इसा फीडियो में तो इतना ही था यहीदो को पसंद आही जो महस लेना और इसका फिर सिबूल रहा हूं हो इसका जो लिंक है वत का बहुत बहुत थैंक्र